आज की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है चना चाट। अगर बारिश के मौसम में चना चाट मिल जाए, वो भी चाय के साथ, तो फिर तो मज़ा ही आ जाए। तो चलिए बनाते हैं आज की मज़ेदार रेसिपी चना चाट। चना चाट के लिए मैंने 250 ग्राम चना रात को ही भिगो के रख दिया था। तो चना चाट बनाने के लिए सबसे पहले तो इसको मुझे बॉयल करना होगा। तो एक कुकर में मैंने इसको डाल दिया है और दो गिलास पानी डाल दिया। चने के ऊपर तक पानी होना चाहिए। चार सीटी आने तक हाई फ्लेम पे मैं इसको बॉयल करूँगी। सीटी लग चुकी है। जब गैस खुद से रिलीज हो जाए तो आप ढक्कन खोल के चेक करिए, बिल्कुल परफेक्ट चना तैयार हो गया है। अब इसके पानी को हम ड्रेन कर लेंगे। आप इसके पानी को फेंक भी सकते हैं और चाहे तो आप यूज़ में भी ला सकते हैं। एक कढ़ाई में बड़ा चम्मच सरसों का तेल लेंगे, थोड़ा सा जीरा लेंगे, थोड़ी सी हींग लेंगे और बारीक कटी हुई एक बड़ी प्याज लेंगे। हल्का सा सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। इसके बाद इसमें थोड़ी सी लहसुन की कलियां बारीक कटी हुई डाल देंगे। इसको ये प्याज के साथ थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। चार हरी मिर्च बारीक काट के इसमें डालेंगे। जितना तीखा आपको खाना पसंद हो उतना आप मिर्च ले सकते हैं। उसके बाद मैंने बारीक कटे हुए एक बड़े टमाटर को ले लिया है। इसको भी प्याज के साथ आधे मिनट के लिए पकाऊंगे। उसके बाद Kashmiri Lal mirch लिया है। ये तीखा नहीं होता है ज़्यादा, कलर इससे अच्छा आता है। वन थर्ड चम्मच haldi powder डालेंगे। इसको भी मैं थोड़ी देर के लिए इसके टमाटर और प्याज के साथ मिक्स करूँगी। उसके बाद dhaniya powder लेंगे वन थर्ड चम्मच, इसको भी मैं मिक्स करूँगी। उसके बाद टमाटर और प्याज अच्छे से पक जाए, गल जाए, मैंने स्वाद अनुसार नमक ले लिया है। अब इसको भी मैं थोड़ी देर लो फ्लेम पे पकाऊंगी जब तक कि टमाटर और प्याज अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते, अच्छे से पक नहीं जाते और साइडों से तेल नहीं छोड़ देते हैं। आप चाहे तो थोड़ा सा हल्का सा पानी डाल के भी इसे पका सकते हैं। मैं ओपन ही पका रही हूँ लो फ्लेम पे, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। बहुत अच्छे से पक गया है, तैयार हो गया है। मसाला में से खुशबू आने लग गई है। और इसमें अब मैं डाल दूँगी ये बॉयल किया हुआ चना। ध्यान रखिएगा मैंने अभी इसमें कोई ऐसा मसाला नहीं डाला, garam masala वगैरह मैं बाद में डालूँगी। हाँ, एक चीज़ और डालनी थी मुझे, अदरक का पेस्ट, वो मैं साइड में ही भूल गई, उसको मैं अभी बाद में डालूँगी। कोई बात नहीं, वो भी पक जाएगा इसके साथ ही, अभी तो पक ही रहा है। तो मैं अच्छे से चलाते हुए इसको पकाऊंगी। अदरक का पेस्ट मैं भूल गई थी, जो कि मुझे प्याज और लहसुन के टाइम पे ही डाल देना चाहिए था। कोई बात नहीं, इस समय भी हम डाल के इसको पका लेंगे। बहुत ही अच्छा स्वाद आया था। मैंने तो सोचा था कि ख़राब हो जाएगा, लेकिन बहुत ही अच्छा स्वाद, बहुत ही मस्त स्वाद आया था। लगातार चलाते हुए इसे हम पकाएंगे। इसके बाद अभी तक हमने कोई garam masala नहीं डाला है, तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा bhuna jeera powder डालूँगी, इससे बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। इसके बाद थोड़ा सा मैं यहाँ पे चाट मसाला डाल दूँगी, इससे तो चार चांद लग जाएगा चाट में। मतलब चाट का मतलब क्या होता है, चटपटा। तो यहाँ पर मैंने चाट मसाला डाल दिया है। अगर आमचूर पाउडर है तो आप आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। बहुत ही बढ़िया परफेक्ट खुशबू आ रही है। इस रेसिपी को ज़रूर आप एक बार घर में ट्राई कर। पाँच मिनट के लिए ढक के लो फ्लेम पे पकाएंगे। बहुत ही बढ़िया परफेक्ट चना चाट बन गया है।
अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलिए अब इसमें मैं थोड़ा सा धनिया गार्निश कर देती हूँ, वो भी फ्रेश धनिया। इससे थोड़ा और मस्त बन देखने में लगेगा और स्वाद भी बहुत अच्छा आएगा। धनिया डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सभी में बराबर से अच्छे से धनिया मिक्स हो जाए। चलिए अब चलते हैं सर्व करने की प्रोसेसिंग में। इस वीडियो को सेव कर लीजिएगा ताकि आप बाद में भी इस रेसिपी को बना सकें। तो बहुत ही ज़बरदस्त चना चाट बनके तैयार हो गया। मैं तो जा रही हूँ भाई चाय के साथ एंजॉय करने। आपको ये रेसिपी कैसी लगी इस एक बार ज़रूर अपने घर में ट्राई करिएगा, अपने फ्रेंड्स में, फैमिली में वीडियो को शेयर कर लीजिएगा, अपने दोस्तों को खिलाइए, अपने मेहमानों को खिलाइए। बहुत ही ज़बरदस्त चा, चना चाट है और बहुत ही ईजी और क्विक है।